हेलो माय डियर फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Path Maker में। मेरा नाम है सौरभ और दोस्तों सुबह के नौ बच्चों के समय हो चुका है हमारे GK BOOSTUP सीरीज़ का। देखिए दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि दिल्ली पुलिस के अभी एग्जाम हाल ही में चल रहे हैं और हम दोस्तों उसका एनालिसिस कर रहे हैं, विश्लेषण कर रहे हैं कौन कौन से gk के क्वेश्चन आ रहे हैं। तो दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कितने सारे क्वेश्चन, लगभग दोस्तों 70 टू 80% क्वेश्चन क्या है दोस्तों डायरेक्टली हमारे GK BOOSTUP सीरीज से ही फंस रहे हैं। दोस्तों बिल्कुल भी आप चिंता ना करें, जिसका भी आने वाली शिफ्टों में एग्जाम है या फिर आगे आने वाले कुछ महीनों में उनका एग्जाम है, जैसे कि ntpc या ग्रुप डी वो देने वाले हैं। दोस्तों आप बिल्कुल निश्चिंत होकर के ये 1500-1600 लगभग हमारे GK BOOSTUP सीरीज़ के क्वेश्चन हैं, आप उनको कवर कर लीजिएगा। मैं गारंटी देता हूँ कि आप 80 टू 90% स्टैटिक gk को वहाँ पर कवर कर पा रहे होंगे बहुत ही आसानी से। ठीक है, बढ़ते हैं दोस्तों आज अपनी जो वीडियो है उस पर चलते हैं। आज पहला क्वेश्चन हमारे सामने है, सालाबाई की संधि कब की गई थी? हमारे पास चार ऑप्शन है, सन 1665 में, सन 1775 में, सन 1782 में या फिर सन 1784 में। इसका सही आंसर है दोस्तों सालाबाई की संधि की गई थी ऑप्शन सी सन 1782 में। दोस्तों ये ग्वालियर के पास अंग्रेजों और मराठों के बीच में की गई थी। और दोस्तों अगर आपसे एग्जैक्ट डेट पूछी जाए तो 17 मई 1782 को सालाबाई की संधि की गई थी। देखिए दोस्तों ये हमारे पास लिखा हुआ है 1665, 1775 और 1784। ये दोस्तों मैंने कल ही आपको बताया था। देखिए दोस्तों मैं आपको रिवाइज करा देता हूँ अगर आपने वो वीडियो ना देखी हो तो। सन 1665 में दोस्तों की गई थी पुरंदर की संधि, सन 1775 में दोस्तों की गई थी सूरत की संधि, सन 1784 में की गई थी दोस्तों मंगलोर की संधि। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दो हमारे सामने, निम्न में से किसे लाख बख्श के नाम से भी जाना जाता था? हमारे पास चार ऑप्शन है, कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, बलबन या फिर रजिया सुल्तान। इसका सही आंसर है दोस्तों लाख बख्श के नाम से जानते थे कुतुबुद्दीन ऐबक को। दोस्तों कुतुबुद्दीन ऐबक ने ही तराइन के द्वितीय युद्ध के पश्चात किसी गुलाम वंश की स्थापना करी थी सन 1206 में। और दोस्तों ये गुलाम वंश के संस्थापक थे। ठीक है दोस्तों, लाख बख्श का क्या मतलब होता है? लाख बख्श का मतलब होता है लाखों में दान देने वाला। तो दोस्तों ये बहुत ज़्यादा दान दिया करते थे कुतुबुद्दीन ऐबक, इसलिए इनको लाख बख्श की उपाधि से सम्मानित किया गया था। दोस्तों इन्हें कुरान खान के नाम से भी जानते थे। किस नाम से दोस्तों? कुरान खान के नाम से। दोस्तों इन्हीं के द्वारा किसका निर्माण स्टार्ट करवाया गया था? इनके द्वारा दोस्तों कुतुब मीनार का निर्माण स्टार्ट करवाया गया था। हालांकि ये उसको कंप्लीट नहीं करवा पाए थे, इसकी इनकी जो है बीच में ही मृत्यु हो गई थी। बाद में इल्तुतमिश ने इसका निर्माण करवाया था। दोस्तों ढाई दिन का झोपड़े का निर्माण भी किसके द्वारा करवाया गया था? वो भी दोस्तों कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा ही करवाया गया था और जो कि बख्तियार काकी की याद में करवाया गया था। ढाई दिन का झोपड़ा दोस्तों क्या था? एक मस्जिद थी। ठीक है, बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन की ओर। क्वेश्चन नंबर तीन हमारे सामने, निम्न में से कौन सी पुस्तक को हुएन सांग के द्वारा लिखा गया था? हमारे पास चार ऑप्शन है, आई की यू, की you see, C U P या फिर सी यू की। इसका सही आंसर दोस्तों ऑप्शन डी, सी यू की नामक पुस्तक को दोस्तों हुएन सांग के द्वारा लिखा गया था। देखिए दोस्तों हुएन सांग एक चाइनीज ट्रैवलर थे जो कि सन 627 में आए थे और छह तक भारत में रहे थे। ठीक है दोस्तों, जो हुएंग सांग है इन्होंने नालंदा विश्वविद्यालय में अपनी पढ़ाई की थी और बाद में दोस्तों ये नालंदा विश्वविद्यालय में ही क्या बन गए थे, प्रोफेसर बन गए थे। और दोस्तों किसके शासनकाल में आए थे, हर्षवर्धन के शासनकाल में आए थे हुएंग सांग। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चार की ओर बढ़ते हैं। बादलों की गति एवं दिशा को किस यंत्र के द्वारा मापा जाता है? हमारे पास चार ऑप्शन है, स्पीडोमीटर, ओडोमीटर, नेफोमीटर या फिर फेदोमीटर। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी, नेफोमीटर के द्वारा ही दोस्तों बादलों की गति एवं दिशा को मापा जाता है। देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ फेदोमीटर, फेदोमीटर से दोस्तों हम समुद्र की गहराई को मापते हैं। दोस्तों लिखा हुआ स्पीडोमीटर, स्पीडोमीटर दोस्तों हमारी गाड़ी में लगा होता है जो कि हमारी गाड़ी की स्पीड को बताता है। और दोस्तों ओडोमीटर स्पीडोमीटर से अटैच होता है जो कि डिस्टेंस कितनी ट्रेवल की गई है ये हमें बताता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पाँच की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सी एक ठंडी जलधारा नहीं है? हमारे पास चार ऑप्शन दोस्तों, आखोस्टक की जलधारा, लेब्राडोर की जलधारा, हमबोल्ट की जलधारा या फिर गल्फ स्ट्रीम की जलधारा। इसका सही आंसर दोस्तों ऑप्शन डी, गल्फ स्ट्रीम की जलधारा दोस्तों एक ठंडी जलधारा नहीं है, यह एक गर्म जलधारा है। देखिए दोस्तों आकोष्टक की जलधारा भी एक ठंडी जलधारा होती है, लेब्राडोर की जलधारा भी एक ठंडी जलधारा होती है और हमबोल्ट की जलधारा भी एक ठंडी जलधारा है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर छः की ओर बढ़ते हैं। मुर्गी के अंडे में प्रोटीन की मात्रा लगभग कितने ग्राम होती है? हमारे पास चार ऑप्शन है, छः ग्राम, बारह ग्राम, पंद्रह ग्राम या फिर बीस ग्राम। इसका सही आंसर दोस्तों मुर्गी के अंडे में प्रोटीन की मात्रा लगभग छः ग्राम होती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सात की ओर बढ़ते हैं। भारत में पहला जैवमंडलीय आरक्षित क्षेत्र मतलब कि बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ स्थापित किया गया था? हमारे पास चार ऑप्शन है, डोडा बेटा, अनाईमुदी, नीलगिरी या फिर सुंदरबन। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी, नीलगिरी में ही दोस्तों सन उन्नीस सौ छियासी में भारत का पहला जैवमंडलीय आरक्षित क्षेत्र स्थापित किया गया था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आठ की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। निम्न में से किसे भारतीय क्रांति की माता कहा जाता था? हमारे पास चार option, Mother Teresa, madam Bhikaji Cama, Sarojini Naidu या फिर रानी झांसी। इसका सही आंसर दोस्तों option B, madam Bhikaji Cama को ही दोस्तों भारतीय क्रांति की माता के रूप में जाना जाता था। देखिए दोस्तों मैडम भीकाजी कामा से रिलेटेड मैंने आपको कल ही एक क्वेश्चन कराया था, अगर आपने कल की वीडियो नहीं देखी हो तो दोस्तों आप उसको देख लीजिएगा और दोस्तों मैं आपको यहाँ पे भी रिवाइज एक बार करवा देता हूँ। मैडम भीकाजी कामा के द्वारा दोस्तों सबसे पहली बार भारतीय राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा को फहराया गया था सन 1907 में। ठीक है, सरोजिनी नायडू लिखा हुआ दोस्तों, सरोजिनी नायडू के द्वारा दोस्तों मैंने आपको कई बार इसके रिलेटेड इनसे क्वेश्चन बताया है। सरोजिनी नायडू को भारत की कोकिला के रूप में जाना जाता था और सरोजिनी नायडू दोस्तों भारत की प्रथम महिला थी, भारतीय महिला जिन्होंने कांग्रेस पार्टी की अध्यक्षता की थी। और दोस्तों सरोजिनी नायडू प्रथम महिला राज्यपाल बनी थी भारत की। और दोस्तों कौन से राज्य की बनी थी? वो बनी थी दोस्तों उत्तर प्रदेश की। ठीक है दोस्तों, मदर टेरेसा के द्वारा मिशनरी ऑफ चैरिटी की स्थापना की गई थी मदर टेरेसा के द्वारा। और दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा कि मदर टेरेसा को कब नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ठीक है दोस्तों, जो ऑप्शन डी लिखा हो रानी झांसी, इनसे रिलेटेड दोस्तों मैंने आपको कई बार क्वेश्चन करा है, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा दोस्तों रानी झांसी का मूल नाम क्या था। और दोस्तों एक और बताइएगा दोस्तों इनके पति का नाम क्या था। ये क्वेश्चन अभी हाल ही में दिल्ली पुलिस एग्जाम में पूछा गया था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नौ की ओर बढ़ते दोस्तों, क्रांतिकारी संगठन अभिनव भारत के संस्थापक कौन थे? हमारे पास चार ऑप्शन दोस्तों, विनायक दामोदर सावरकर, स्वामी विवेकानंद, लाला हरदयाल सिंह या फिर सुभाष चंद्र बोस। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए, विनायक दामोदर सावरकर ने ही दोस्तों सन 1904 में स्थापना करी थी अभिनव भारत की। कहाँ पे दोस्तों? नासिक महाराष्ट्र में। देखिए दोस्तों कभी-कभी आपको ऑप्शन में विनायक दामोदर सावरकर ना मिलके गणेश दामोदर सावरकर भी मिल सकता है, जो उनकी इनके ही भाई थे दोस्तों, इन दोनों ने ही मिलकर इसकी स्थापना की थी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 10 की ओर बढ़ते हैं। अरुणाचल प्रदेश का पुराना नाम क्या था? हमारे पास चार ऑप्शन है, वफा, नेफा, अरुणा या फिर मीसा। इसका सही आंसर दोस्तों ऑप्शन बी नेफा। देखिए दोस्तों इसकी स्पेलिंग में लिखता हूँ, आपको थोड़ी सी बातें बताता हूँ इसके बारे में। नेफा, देखिए दोस्तों एन से है नॉर्थ, ई से दोस्तों ईस्ट और एफ से फ्रंटियर और ए से क्या है दोस्तों एजेंसी। देखिए दोस्तों इसको भारत में 20 जनवरी 1972 में एज यूनियन टेरिटरी मतलब कि केंद्र शासित प्रदेश के रूप में भारत में शामिल किया गया था। और दोस्तों जब इसको भारत में शामिल किया गया था तब इसका नाम नेफा ना रख करके क्या रखा गया था, अरुणाचल प्रदेश रखा गया था। दोस्तों 20 फरवरी 1987 को अरुणाचल प्रदेश को केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा हटा करके पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था 20 फरवरी 1987 को। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 11 की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। भारत में अंतरिक्ष आयोग की स्थापना कब की गई थी? हमारे पास चार ऑप्शन है, सन 1956 में, सन 1960 में, सन 1964 में या फिर सन 1972 में। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी सन 1972। 1 जून 1972 को दोस्तों भारत में अंतरिक्ष आयोग की स्थापना की गई थी। क्वेश्चन नंबर 12 की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। भारतीय संविधान के किस भाग में राजभाषा का वर्णन किया गया है? हमारे पास चार ऑप्शन है दोस्तों, भाग 15 में, भाग 5 में, भाग 17 में या फिर भाग 22 में। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी भाग 17 में। भाग 17 में दोस्तों भारत की राजभाषा का वर्णन किया गया। देखिए दोस्तों मैंने आपको बता रखा है अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस ए के तहत क्या बताया गया दोस्तों, अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस ए के तहत बताया गया है दोस्तों कि भारत की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी है। ठीक है दोस्तों, जो भाग 17 है इसमें अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस से लेकर के 351 तक है। देखिए दोस्तों भाग 15 में किसके बारे में बताया गया दोस्तों, भाग 15 में बताया गया निर्वाचन आयोग के बारे में, मतलब कि इलेक्शन कमीशन के बारे में, जिसकी स्थापना सन 1950 में की गई थी। भाग 5 में क्या बताया गया दोस्तों, भाग 5 में संघ के बारे में बताया गया है। और दोस्तों मैंने आपको ये बता भी रखा कि भाग 5 सबसे बड़ा भाग है संविधान का। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 13 की ओर बढ़ते हैं। सामाजिक सुरक्षा एवं सामाजिक बीमा किस सूची के विषय हैं? हमारे पास चार ऑप्शन दोस्तों, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची या फिर इनमें से कोई नहीं। देखिए दोस्तों मैंने आपको बता रखा है जो हमारी अनुसूचियां हैं उसमें सातवीं अनुसूची में तीन प्रकार की सूचियां दी गई हैं, जो कि है दोस्तों संघ सूची, जिसमें मैंने बताया था दोस्तों संघ सूची के अंतर्गत जितने भी विषय आते हैं उन पर कानून बनाने का अधिकार किसको होता है दोस्तों, केंद्र को होता है। राज्य सूची के अंतर्गत जितने भी विषय आते हैं उन पर कानून बनाने का अधिकार दोस्तों राज्य को होता है। और समवर्ती सूची के अंतर्गत जितने भी विषय आते हैं उन पर कानून बनाने का अधिकार दोनों को होता है, मतलब कि राज्य को भी और केंद्र को भी। लेकिन अगर उनमें कोई भी टकराव होता है तो दोस्तों केंद्र सरकार को ही मान्यता दी जाती है। दोस्तों ये सामाजिक सुरक्षा मतलब कि पब्लिक सिक्योरिटी और सामाजिक बीमा मतलब कि पब्लिक इंश्योरेंस, दोस्तों ये किसके विषय हैं दोस्तों, ये होते हैं समवर्ती सूची के। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 14 की ओर बढ़ते हैं। भारत में निर्मित पहला बहुउद्देशीय उपग्रह का नाम क्या था? हमारे पास चार ऑप्शन दोस्तों, INSAT one A, INSAT two A, INSAT three A या फिर इनसैट फोर ए। इसका सही आंसर है दोस्तों option B INSAT two A था दोस्तों भारत का पहला बहुउद्देशीय उपग्रह, ठीक है, मल्टीपर्पज सैटेलाइट। देखिए दोस्तों इनसेट लिखा हुआ है, इसका क्या मतलब होता है दोस्तों? देखिए जो इनसेट लिखा हुआ है दोस्तों इसका मतलब होता है इंडियन नेशनल सैटेलाइट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर बढ़ते हैं। सन अठारह सौ पिचासी में स्थापित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को पार्टी को यह नाम किसके द्वारा दिया गया था? हमारे पास चार ऑप्शन है, ए ओ ह्यूम मतलब कि Allan Octavian Hume, Badruddin Tyabji, George Yule या फिर दादा भाई नौरोजी। इसका सही आंसर दोस्तों ऑप्शन डी दादा भाई नौरोजी के द्वारा ही दोस्तों दिया गया था नाम क्या, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी को यह नाम, ठीक है दोस्तों। ए ओ ह्यूम के द्वारा दोस्तों इसकी स्थापना की गई थी। बदरुद्दीन तैयब जी कौन है दोस्तों? बदरुद्दीन तैयब जी प्रथम मुस्लिम थे जिन्होंने इसकी अध्यक्षता की थी। और दोस्तों जॉर्ज यूल कौन थे? जॉर्ज यूल दोस्तों प्रथम अंग्रेज थे जिनके द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सोलह की ओर बढ़ते दोस्तों, फर्मवेयर क्या होता है? हमारे पास चार ऑप्शन, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर तथा सॉफ्टवेयर का संयोग या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर दोस्तों ऑप्शन सी हार्डवेयर तथा सॉफ्टवेयर का संयोग होता है फर्मवेयर। क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर बढ़ते दोस्तों, कंप्यूटर आंकड़ों में गलती को क्या कहा जाता है? हमारे पास चार ऑप्शन, बग, एरर, मिस्टेक या फिर रॉन्ग। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए बग कहा जाता है कंप्यूटर आंकड़ों में गलती को। क्वेश्चन नंबर अठारह के बढ़ते दोस्तों, संविधान के किस भाग में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है? हमारे पास चार ऑप्शन दोस्तों, भाग पाँच में, भाग एक में, भाग बीस में या फिर भाग सत्रह में। इसका सही आंसर है दोस्तों देखिए ऑप्शन सी भाग बीस में बताया गया है दोस्तों संविधान संशोधन की प्रक्रिया को। देखिए दोस्तों संविधान संशोधन की प्रक्रिया से रिलेटेड मैंने आपको बताया था, ये किस आर्टिकल में बताया गया दोस्तों? ये आर्टिकल जो है दोस्तों अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संविधान संशोधन की प्रक्रिया को किया जाता है। दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा कि संविधान संशोधन प्रक्रिया जो है भारत के संविधान में किस देश के संविधान से ली गई है। दोस्तों जो मैं आपको बता रखा है भाग पाँच में दोस्तों क्या है, आर्टिकल 52 से 151 तक दिए गए सबसे बड़ा भाग है भारत के संविधान का। भाग एक में दोस्तों भारत के राज्यों तथा केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में बताया गया है, ठीक है दोस्तों। भाग सत्रह से रिलेटेड मैंने अभी अभी आपके साथ डिस्कस ही किया था। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की ओर बढ़ते दोस्तों, हाल ही में विश्व मानव अधिकार दिवस कब मनाया गया? हमारे पास चार ऑप्शन, नौ दिसंबर, दस दिसंबर, इलेवन दिसंबर या फिर ट्वेल्व दिसंबर। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी दस दिसंबर को, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा मेरा कोविड ऐप को लॉन्च किया गया? हमारे पास चार ऑप्शन है दोस्तों, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, महाराष्ट्र या फिर गुजरात। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा दोस्तों मेरा कोविड केंद्र ऐप को लॉन्च किया गया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 21 का आंसर दोस्तों आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है किसके शासनकाल को मुगलों का स्वर्णयुग के रूप में जाना जाता है। हमने आपसे पूछा था दोस्तों कल किस संविधान का संरक्षण कहा जाता है। इसका सही आंसर था दोस्तों कोर्ट है भारत का सुप्रीम कोर्ट, उसको ही जानते हैं दोस्तों संविधान के संरक्षक के रूप में, ठीक है। आज की वीडियो यहीं पे समाप्त होती है दोस्तों। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा और हमें आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। दोस्तों अगर आप चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और दोस्तों GK BOOSTUP सीरीज के माध्यम से जितने भी हम क्वेश्चन आपको कवर करा रहे हैं ये कवर जरूर कराएं और उसका फायदा जरूर उठाएं। आज की वीडियो यहाँ समाप्त होती है दोस्तों। आपको वीडियो कैसी लगी विदा लेते हैं अब आपसे दोस्तों, मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching guys, जय हिंद।